दोस्तो आपका एक नए ब्लॉग वीडियो में स्वागत है यह ब्लॉग वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है सो वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा हमारे गाउ नर्गा से सटे ही एक जैनगर गाउ है जिसे हम जलेगर भी कहते है जिकी नर्गा और मुजौलिया के बीच में है यहां दोस्तो गुरूप निमा के दिन काफी भारी मेला लगता है तो चलिए दोस्तो आप लोग भी मेला देखिए कि सत्तो आपक है दोस्तो पाया दोस्तो तोस्तोप लोग संवीता है जिसिने चार पहल को जहारा है सबाइब राची निकी प्रत लोग जम्यां हमोई एक जान की थेवाउ्या sugar और दोस्तों आप देख रहांगे कि यहां पर कितना साड़ा भीर लगा हुआ है और यह वही बाबा है जिन्होंने मेला का यहां पर शुरुवात के हुए इनका नाम भीखारी दास है दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दू कि यह मेला काफी वर्सों से चलता आ रहा है और आगे समय में भी चलेगा इस मेला को देखने के लिए काफी दूर-दूर से लोग आते हैं जैसे कि नेपाल हो गया सिता मरी हो गया और भी काफी दूर दूर जगव से आते हैं और यहाँ पर कथा चल रहा है जैसे कि पूरुस और महिलाय जिनको भी यहाँ पर कथा सुनने का मन हो यहाँ पर रहकर कथा सुन सकते हैं और कथा का अनन्द ले सकते हैं और यहां पर दूर दूर से आये सरधालों के लिए भी खाना का उत्तम ब्यवस्ता है जिसे हम भंडारा या लंगर भी कहते हैं तो चलिए अब हम आपको भंडारे की तरफ ले चलते हैं आप यहां पर देख सकते हो कि खाना का पहले से ही ब्यवस्ता हो चुका है और आप यहाँ पर देख सकते हो कि भक्त लोग खाना भी खा रहे हैं और दोस्तों आपको यहाँ पर बिल्कुल गरम गरम खाना खाने को मिलेगा हमने यहाँ पर खाना खाने वाले लोगों से भी पूछा तो उन्होंने बताए कि यहाँ पर काफी अच्छा स्वादिश्ट खाना बनता है यहाँ हर साल गुरुप पुर्निमा के दिन मेला में लगभग 10,000 से भी अधिक लोग भंडारे में खाना खाते हैं यहाँ से सटे ही एक सरकारी इसकुल है और यहाँ पर एक तलाब भी है दोस्तों कैसा लगा यह वीडियो हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चनल को सस्क्राइब कर दीजेगा और क्या आप भी आये थे यहाँ पर घुमने तो हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा हम आपके कमेंट का इंतिजार करेंगे